Hello and what's up friends, I am Shan, you are watching ms shan 11। और कैसे हैं मेरे व्यूवर्स, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है एंड बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। एक भाई ने मुझसे कमेंट में पूछा है कि haptic फीचर को कैसे ऑन करते हैं एंड काफ़ी सारे लोग को नहीं पता iphone के हिडन एंड haptic फीचर के बारे में, तो वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक देखिएगा एंड पूरा देखिएगा। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ iphone के haptic फीचर। Haptic फीचर होते क्या हैं? Haptic फीचर वो फीचर होते हैं जो मैं एक तरीके से वर्चुअल रियलिटी हमसे कह सकते हैं। ये फीचर एग्जैक्ट पॉइंट पे होते नहीं है, एक तरीके से आपको ये फीचर वहाँ पर आपको नहीं दिखेंगे, इनविजिबल कह सकते हो आप इसे। इनविजिबल फीचर होते हैं जो, जो आपको haptic फीचर ऐसी फील कराते हैं, जो हमें रियलाइज़ कराते हैं। जैसे कि हम लाइक iphone सिक्स एस ले लो यार, iphone सिक्स एस के पहले के जितने फ़ोन ले लो, उन सारे फ़ोनों में ये होम बटन जो दिया गया है आप इसे प्रेस कर सकते हो एंड ये सिंपल सा आपका होम बटन है। एंड iphone 7 के इतने बाद के फ़ोन है, उन सारे फ़ोनों में एक चीज़ है, ये सॉलिड, ये टच सेंसर होता है। काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता ये टच सेंसर है। काफ़ी सारे लोग अभी भी यही समझते हैं कि ये बटन है, लेकिन यहाँ एक टच सेंसर है। जैसे आपकी डिस्प्ले सॉलिड है, ऐसे ही यहाँ पर भी सॉलिड है, ये अंदर प्रेस नहीं होता। इसका आपको दिखा देता हूँ होम बटन की सेटिंग में, जब आप देख सकते हो होम बटन एंड haptics, यहाँ पर आप फर्स्ट वाले आइकॉन को जब चूज़ करोगे लाइटली, थर्ड वाले को जब आप चूज़ करोगे, I don't know आपको इतना साउंड क्लियरली आ रहा है या नहीं, लेकिन यहाँ पर जो आपको होम बटन एंड haptics का नाम भी होम बटन एंड haptics है। Haptics का मतलब ये हमें रियलाइज़ कराता है यहाँ पर होम बटन है, लेकिन ये सॉलिड है, टच सेंसर है। यहाँ पर यहाँ पर एक वाइब्रेटर होता है जो हमें फील कराता है, जब हम इसे प्रेस करते हैं ना, हार्डली प्रेस करते हैं, तो हमें ये फील कराता है कि यहाँ पर एक टच सेंसर को बटन बनाया है जो हमें फील कराता है पूरी बटन जैसी। तो ये होता है haptic फीचर, इन्हें कहते हैं haptic फीचर, जो हमें रियलाइज़ कराते हैं बिल्कुल रियल जैसी फीलिंग। तो इसे ऑन करने के लिए आपको क्या करना है, सेटिंग में जाना है एंड यहाँ पर आपको होम सर्च करना है। होम यहाँ पर सबसे ऊपर ही आ जाएगा होम बटन। तो यहाँ पर ये तीन सेटिंग दी गई है इसकी होम बटन की। यहाँ पर आप haptic फीचर को अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। मैं 2 पे सेट करके ऐसा रखता हूँ। एंड सेटिंग जो haptic फीचर है आपका वो आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो 3D touch, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है मुझे iphone में 3D touch. 3D touch में iOS 14 एंड 15 में जो फीचर आया है, iOS 14 एंड 15 में काफ़ी ज़्यादा अपग्रेड हुए हैं haptic फीचर। जैसे 3D touch को आप बिल्कुल रियलाइज़ कर सकते हो। जो आपको एक साउंड इफेक्ट भी आता है वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा अब अपग्रेड होकर मिलेंगे iOS 14 एंड 15 में काफ़ी ज़्यादा अपग्रेड हुए हैं ये साउंड। एंड iOS 14 के बाद के इतने साउंड हैं वो सारे काफ़ी ज़्यादा अपग्रेडली वर्क करते हैं। जैसे आप यहाँ से जब ऐसे डुअल टैप या ट्रिपल टैप के जैसे भी आपने लगा रखो तो यहाँ पर आप जैसे टैप करते हो तो ये स्क्रीनशॉट होता है, वो भी एक haptic में आता है, वहाँ पर भी एक साउंड क्रिएट होता है। वो सारे साउंड आपको 15 में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग दिखेंगे। तो ये सारे haptic फीचर जितने भी हैं वो सारे iOS 15 के जितने फ़ोन हैं उन सारे फ़ोनों में ये आपका आता है। तो सेकंड जो haptic फीचर मैंने आपको बताया 3D touch, इसे ऑन करने के लिए आप यहाँ से यहाँ से जा सकते हो साउंड एंड haptics में। यहाँ पर आपको System haptic दिख रहा होगा, यहाँ पर इसे आप ऑन कर सकते हो। एंड सेकंड जो आपका haptics है, यहाँ पर आप एक्सेसिबिलिटीज़ में जाके टच में जाके three D and haptics touch यहाँ पर इसे ऑन कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको पूरा दिख जाएगा कैसे वर्क करता है थ्री डी। आपको जो आवाज़ भी आती है वो बिल्कुल ऐसी लगती है कि हाँ वाकई ये थ्री डी वर्क कर रहा है। एंड से आप फास्ट एंड स्लो भी कर सकते हो। ये थे iphone के कुछ ऐसे haptic फीचर जो कि एक भाई ने मुझसे कमेंट में पूछा था इसे ऑन कैसे करते हैं। तो वीडियो पसंद आई है वीडियो को कर दिए लाइक, चैनल कर दिए सब्सक्राइब एंड बने रहिए। हम ऐसी ही मज़ेदार वीडियो लाते रहते हैं अपने चैनल पे। एंड कमेंट में लिखिए कोई भी iphone से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, हम पूरी कोशिश करते हैं उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की। Okay, thank you and take care friends.